हेलो दोस्तों, स्वागत है आपसे कि मैं channel the real study club में। दोस्तों, जैसा कि सभी बच्चों को पता लग गया होगा, SOL के न्यू एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं और आपको किस तरह से फॉर्म फिल करना है इसके बारे में पूरी प्रॉपर जानकारी दूंगा इस वीडियो में। शुरू से लेकर एंड तक बने रहना। तो फॉर्म किस तरह से फिल करना है, क्या-क्या सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, तो शुरू से लेकर एंड तक पूरी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब आपको सबसे पहले क्या करना है, न्यू यूज़र पे क्लिक करना है और इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको न्यू यूज़र पे क्लिक करना है। तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं और आपको ये डिटेल फिर फिल करनी है, उसमें क्या-क्या फिल करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मांग रहा है ईमेल आईडी। तो आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है, वही जो तीन साल तक आपके पास हमेशा रहे। ठीक है, तो ईमेल आईडी आपको वही डालनी है जो आपके पास तीन साल तक अवेलेबल रहे ईमेल आईडी। ठीक है, और कंफर्म ईमेल आईडी जो आपने ऊपर डाली है वही ईमेल आईडी नीचे भी डालनी है आपको। फिर आपका कैंडिडेट नेम, आपका पूरा प्रॉपर नेम जो आपकी टेंथ की मार्कशीट पे लिखा है वो आपको नाम यहाँ पे फिल करना है। और यहाँ पे मोबाइल नंबर, जो आपका परमानेंटली मोबाइल नंबर है वो आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना है, जो चालू मोबाइल नंबर है, क्योंकि उस पर दोस्तों SOL का जो, जो भी स्टडी मटेरियल है या मैसेज है, जो भी अपडेट है आपके फ़ोन पे मिल जाएगी कि आपके जो स्टडी सेंटर है यहाँ पे पड़ा है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आपके नंबर पे दी जाती है। ठीक है, तो आपको मोबाइल नंबर डाल देना है और फिर विद्यार्थी मेल फीमेल वो सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, और यहाँ पे टाइप ऑफ कैप्चर, तो ये वाला कैप्चर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो इसके बाद फिर आपको सेव पे क्लिक कर देना और फिर इसके बाद दोस्तों आपको जो रजिस्ट्रेशन दिखाया था उस पर क्लिक करना है। फिर मैं आपको आगे दिखा देता हूँ कि किस तरह से आएगा, इसे फिल करने के बाद में क्या ऑप्शन आएगा वो दिखा देता हूँ। एक बार आप देख भी लीजिए किस तरह से मैंने फॉर्म फिल किया ये वाला। ठीक है, जो रजिस्ट्रेशन है आपका, ये रजिस्ट्रेशन है समझ लो। ठीक है, तो यहाँ पे ईमेल आईडी मैंने डाल दी, नाम डाल दिया और मोबाइल नंबर डाल दिया, फिर लिंक और ये कैप्चर कोड आपका। ठीक है, ये वाला कैप्चर कोड, फिर सेव पे क्लिक कर देंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह से आपका जो पॉपअप है ओपन होके आएगा। यहाँ पे लिखा आएगा यू हैव सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन. ठीक है, जो आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी है वो सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो चुका है। तो फिर इसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद में फिर यहाँ से सेव का ऑप्शन हट जाएगा और यहाँ पे आएगा लॉगिन का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है लॉगिन। ठीक है, तो इस पर क्लिक कर देंगे और ये आपका ये पेज ओपन होके आ जाएगा। अगर दोस्तों वहाँ से आप क्लिक नहीं करते हो तो आपको एक और ऑप्शन दिखा देता हूँ, आप वहाँ से भी डायरेक्ट क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए, अब आपको सेलेक्ट करना है सेकंड ऑप्शन। ठीक है, रजिस्टर्ड यूजर, तो आपको इस पर क्लिक कर देंगे तो वहीं पे आप आ जाएंगे। तो इन दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालनी है और पासवर्ड डालना है। ठीक है, तो पासवर्ड कौन सा होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। पासवर्ड आपके फ़ोन नंबर पे आएगा, जो आपने फ़ोन नंबर सबमिट किया है उसी फ़ोन नंबर पर आपको पासवर्ड दिया जाएगा छः अंक का। ठीक है, छः अंक का पासवर्ड आएगा और उसमें लिखा हुआ आएगा, आपकी ईमेल आईडी लिखी हुई आएगी और जो आपका पासवर्ड है वो भी लिखा हुआ आएगा। ठीक है, और उस पर आपका नाम भी लिखा होगा, डियर student thank you registration, ठीक है, स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग, और आपका ईमेल आईडी होगी और पासवर्ड होगा, उसे आपको फिल कर देना आपके मोबाइल नंबर पे। तो चलिए ईमेल आईडी और मैं पासवर्ड फिल कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने पासवर्ड और जो ईमेल आईडी है वो सबमिट कर दिए। अब आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है इस पर। तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए जो आपका फॉर्म है वो ओपन होके आ जाएगा इस तरह से। तो यहाँ पे आपको कैसे क्या क्या फिल करना है वो मैं आप, आपको बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, जो आपका पहले कोर्स है वो कोर्स आपको सेलेक्ट करना है। आपको इस पर क्लिक करना है, पहले आपको अपना कोर्स सेलेक्ट करना है। ये मैंडेटरी है सभी के लिए, क्योंकि सभी को पता है कि मेरा कोर्स कौन सा रहेगा, क्योंकि मैंने ट्वेल्थ कॉमर्स से करी है या आर्ट्स से करी है, वो आपके हिसाब से है कि अगर आपने कॉमर्स से करी है तो बी कॉम प्रोग्राम सेलेक्ट करोगे, अगर आर्ट्स से करी है तो बी ए प्रोग्राम सेलेक्ट करोगे। तो मैं यहाँ पे बी ए प्रोग्राम सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लास्ट वाला ऑप्शन मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, बीए प्रोग्राम सेमेस्टर, ठीक है। अब आपके ऊपर है, आपने जिससे भी ट्वेल्थ पास करी है, अगर कॉमर्स से करी है तो आप बीकॉम सेलेक्ट करोगे, ठीक है। तो आपके ऊपर है आप कौन सा सेलेक्ट करना चाह रहे हो। तो यहाँ पे मीडियम क्या सेलेक्ट करोगे, हिंदी, ठीक है। अगर आप दोस्तों स्टडी मटेरियल हिंदी में लेना चाहते हो तो आपको जो स्टडी मटेरियल है वो हिंदी में मिल जाएगा, ठीक है। और अगर इंग्लिश में लेना चाहते हो तो इंग्लिश में आपको मिलेगा। अगर इंग्लिश इंग्लिश सेलेक्ट करोगे तो आपका जो स्टडी मटेरियल है वो इंग्लिश में प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो अब आपके ऊपर है कि आप इंग्लिश चॉइस करते हो या हिंदी चॉइस करते हो। और एग्ज़ाम में दोस्तों क्या है कि एग्ज़ाम में अगर आपका पेपर इंग्लिश में है और मान लीजिए आप हिंदी में देना चाहते हैं तो आप अपना एग्ज़ाम हिंदी में अटैम्प्ट कर सकते हैं पूरा पेपर, ठीक है। अगर ऐसे ही मान लीजिए आपका हिंदी का जो क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, और आप इंग्लिश में सेलेक्ट करना चाह रहे हैं, इंग्लिश में लिखना चाह रहे हैं, तो आप इंग्लिश में लिख सकते हैं। तो आपके ऊपर है, तो इंग्लिश हिंदी जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं। और हिंदी भी वाले बच्चे स्टडी मटेरियल हिंदी में मिलेगा, फिर इंग्लिश वाले इंग्लिश में मिलेगा। तो वो सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आपको कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है, क्या कैटेगरी है, general, OBC, SC, ST, handicap, ठीक है। तो ये सारी कैटेगरी आपको दे रखी है, तो जनरल सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं। और यहाँ पे स्कूल ऑफ टाइप, ठीक है, स्कूल ऑफ टाइप आपने ट्वेल्थ क्लास किससे पास करी है, गवर्नमेंट है, केंद्रीय, प्राइवेट है या एन आई एस है या ओपन है, ठीक है। तो मैं गवर्नमेंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। और फिर यहाँ पे हिंदी आपने कहाँ तक पढ़ी है तो वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। हिंदी मैंने ट्वेल्थ तक पढ़ी है, ठीक है, तो ट्वेल्थ तक आपको सेलेक्ट करना है। अगर आपने टेंथ तक पढ़ी है तो टेंथ सेलेक्ट कर लेना। और यहाँ पे English study and pass out अब, तो इंग्लिश में आपने स्टडी कब तक करी है, इंग्लिश कहाँ तक पढ़ी है, टेंथ तक, ट्वेल्थ तक, तो मैं यहाँ ट्वेल्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि बेसिकली ये तो नॉर्मल सब्जेक्ट हैं, ट्वेल्थ तक हर हर बच्चे के रहते हैं, जो हिंदी और इंग्लिश है ट्वेल्थ तक रहती है, ठीक है। तो और किसी बच्चे ने उर्दू पढ़ी है तो वो भी सेलेक्ट कर सकता है, ठीक है। अगर आपने उर्दू पढ़ी है उर्दू सेलेक्ट कर, पंजाबी पढ़ी है तो पंजाबी, तमिल पढ़ी है तो तमिल, ठीक है।
और यहाँ पे आपको ना, नाम लिखना है अपना as per twelfth class certificate. जो ट्वेल्थ क्लास के सर्टिफिकेट पे आपका अपना नाम पड़ा है वही आपको नाम डालना है, मिसमैच नहीं होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों इस इस चीज़ का ध्यान रखना, जो आप नाम इसमें भर देंगे तो वो आपके जो सर्टिफिकेट है और जो एडमिट कार्ड है सब पे वही लिख के आएगा। जब आपको डिग्री मिलेगी तो यही नाम आपके लिख के आएगा, ठीक है। तो नाम आप सही से डालना है, इसमें सही से लिखना। तो यहाँ पे नाम लिख देता हूँ, ठीक है, नाम लिख दिया मैंने। तो यहाँ पे नाम लिख दिया और नाम लिखने के बाद में अब आपको नीचे टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के मार्क्स लिखने हैं। तो टेंथ क्लास आपने किससे करी है, कौन से बोर्ड से करी है, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ सीबीएसई मोड। तो यहाँ पे देखिए सेंट्रल बोर्ड ऑफ एजुकेशन, ठीक है, सीबीएसई सेलेक्ट कर लिया। और यहाँ पे ईयर पासिंग कब पास करी है वो सेलेक्ट कर लेना है। फिर एग्ज़ाम रोल नंबर जो आपके एडमिट कार्ड पे दोस्तों एग्ज़ाम रोल नंबर था, जब ट्वेल्थ क्लास में एग्ज़ाम दिए होंगे तो वो आपको एग्ज़ाम रोल नंबर मिला होगा, ठीक है। तो वो एग्ज़ाम रोल नंबर डाल देना है। और अधिकतम मार्क्स यानी कितने में से कित, कितने मार्क्स मिले थे, मान लीजिए बारह सौ का था, ठीक है, बारह सौ का पूरा पेपर था, मतलब पूरे जो टोटल मार्क्स थे बारह सौ में से सात सौ मिले हैं आपको। तो इस तरह से आपको लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये लिख देना है। और जो ट्वेल्थ क्लास है फिर आपने किससे सेलेक्ट वो करी है वो आपको यहाँ पे लिख देना है। ट्वेल्थ क्लास भी अगर सीबीएसई से करी है वो भी आपको लिख देना है यहाँ पे। तो ट्वेल्थ क्लास सीबीएसई, अगर आपने एनआईओएस से करी है तो एनआईओएस भी लिख सकते हो, ठीक है, एनआईओएस भी सेलेक्ट कर सकते हो। और ईयर पासिंग कब पास करिए ट्वेल्थ वो लिख देना। और यहाँ पे एग्ज़ाम रोल नंबर क्या था वो लिख देना। और यहाँ पे दोस्तों अधिकतम मार्क्स कितने थे वो, फिर ऑप्टेंट कितना है और आपका जो परसेंटेज है वो निकल के आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों ऑटोमेटिकली निकल के आ जा रही है परसेंटेज, जो हम हमारे मार्क्स मिले वो ऑटोमेटिकली आ जा रही है। तो इसे मैं फिल कर देता हूँ एक बार। तो कुछ इस तरह से आपको फिल करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों सीबीएसई सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे भी सीबीएसई सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब आपको एक बात मैं समझा देता हूँ दोस्तों, देखिए जैसे आपने टेंथ क्लास में सीबीएसई सेलेक्ट कर लिया, आपने डिटेल फिल कर दी, ठीक है, यहाँ पे सारी डिटेल फिल कर दी, आपकी जो परसेंटेज है ऑटोमेटिकली निकल के आ जाएगी। आप जो आपको जो मार्क्स मिले वो लिख देंगे, आपकी जो परसेंटेज है ऑटोमेटिकली निकल के आ जाएगी। अब ट्वेल्थ क्लास में देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम जब सीबीएसई सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे जब हम सीबीएसई सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे ये वाला कॉलम ओपन होके नहीं आता है, अधिकतम मार्क्स, ठीक है, मैक्सिमम मार्क्स आपका ये वाला कॉलम ओपन होके नहीं आता है। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आपको अपना एग्ज़ाम रोल नंबर लिखना है जो आपके एडमिट कार्ड पे था वो लिख देना है और चेक नाउ पे क्लिक करना है। अगर ये डिटेल ऑटोमेटिकली दोस्तों लिख के आ जाती है फिर तो सही है, और अगर नहीं आती है तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सीबीएसई रिवाइज सेलेक्ट करना है, ठीक है। मैं दिखा देता हूँ सीबीएसई रिवाइज, तो यहाँ पे देखिए ये रहा सीबीएसई रिवाइज, आपको इस पर क्लिक कर देना है सीबीएसई रिवाइज, तो आपकी ये डिटेल ओपन होके आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए ये जो ऑप्शन है ओपन होके आ गया है। और अगर आपको दोस्तों लगता है कि मेरा ऑटोमेटिकली आ रहा, आ रहा है तो आपको सी बी एस ई सेलेक्ट कर लेना है ऊपर से ही, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इनमें भी। तो सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये रहा दोस्तों, ठीक है। तो आपने ये सेलेक्ट कर लिया और आप यहाँ पे ईयर डाल देंगे, पासिंग ईयर 2021, जो भी जब भी आपने पास करी है, और यहाँ पे परीक्षा रोल नंबर और इसे चेक नाउ पे क्लिक कर देंगे, ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें फिल होके आ जाएंगी, ठीक है। आपको ये कर देना है। और अब नीचे देखिए दोस्तों, इन्होंने इकतीस दस वो एक सॉरी इकतीस बारह दो हज़ार बीस ये लास्ट डेट बता रखी है, इन्होंने शायद अभी अपडेट नहीं किया है, तो जल्दी इसे अपडेट हो जाएगा, इसे इग्नोर मार दीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और इसमें देखिए दोस्तों क्या लिखा हुआ है नीचे रेड में कि if board your drop down senior secondary examination contact north. तो दोस्तों इसमें बेसिकली ये बता रखा है कि अगर आपकी लिस्ट में अगर आपका बोर्ड नहीं है तो दोस्तों आप सीधा एन नॉर्थ कैंपस या साउथ कैंपस कांटेक्ट करें, ठीक है। जो नॉर्थ कैंपस है आपको वहीं पे बेसिकली जाना है। तो यहाँ पे अगर आपको अपना बोर्ड नहीं दिख रहा है कि मैंने इस बोर्ड से करी है, वो बोर्ड नहीं है, तो आप नॉर्थ कैंपस जा सकते हैं। और यहाँ पे देखिए वही सेम चीज़ बता रखी है कि अगर आपको दोस्तों फिल नहीं हो रहा है तो आपको रिवाइज सीबीएसई सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि मैंने अभी बताया था यहाँ पे, ठीक है। तो वो कर लेना है आपको और फिर यहाँ आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे दिखा देता हूँ विशेष पत्रिका। तो यहाँ पे आपने ट्वेल्थ क्लास में कौन सी जो इंग्लिश है वो पढ़ी थी, इंग्लिश कोर पढ़ी थी, इंग्लिश सिलेक्टिव पढ़ी थी, इंग्लिश फंक्शन पढ़ी थी, ठीक है, वो सेलेक्ट कर। वैसे जो मैक्सिमम इंग्लिश कोर होती है बच्चों के पास, ठीक है। और अधिकतम मार्क्स कितने थे, सौ में से कितने आए हैं वो लिख देना है। सौ में से जैसे मान लीजिए सत्तर आ गए, ठीक है, वो आपको लिख देना है। ये सब करने के बाद में आपको फिर नीचे आ जाना है। तो यहाँ पे देखिए ये ऑप्शन आ रहा है सेव पे, आपको इस पर क्लिक कर देना है नीचे आके। तो इस पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए सक्सेसफुली लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना और यहाँ पे फिर इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे लिखा आ रहा है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट क्लिक कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक कर दिए दी। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों मेन क्या है, आपको क्या सेलेक्ट करना है, नॉर्थ कैंपस साउथ कैंपस। इस वाले पॉइंट में, इस वाले पॉइंट में आपको क्या सेलेक्ट करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए बेसिकली क्या होता है कि जिसका कैंपस घर के पास में पड़ता है वो कैंपस बच्चा सेलेक्ट कर लेता है। नॉर्थ पास पड़ रहा है, साउथ पास पड़ रहा है, ईस्ट पास पड़ रहा है, तो दोस्तों वो बच्चा सेलेक्ट कर लेता है, ठीक है। अगर जो भी आपके घर के पास में लगे कि मेरे पास घर के पास में साउथ कैंपस है तो साउथ सेलेक्ट कर लें। अगर नहीं लगता है कि नॉर्थ कैंपस है तो नॉर्थ सेलेक्ट कर लें। वैसे बेसिकली बच्चे ज़्यादातर नॉर्थ कैंपस सेलेक्ट करते हैं और इसका जो है हेड ऑफिस भी है, ऑफिस भी है, वो नॉर्थ कैंपस के पास में ही है, ज़्यादातर बच्चे नॉर्थ कैंपस ही जाते हैं, तो नॉर्थ कैंपस सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो मैंने यहाँ नॉर्थ कैंपस सेलेक्ट कर लिया है। अब आपको यहाँ पे अपना नाम फिल करना है, आपका नाम, फिर डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, और यहाँ पे फर्स्ट नेम क्या है और मिडिल नेम क्या है और लास्ट नेम क्या है, ठीक है। जैसे मान लीजिए मेरा नाम है पवन कुमार, तो मैं यहाँ पे पूरा नाम डाल दूंगा पवन कुमार। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, P A W N कुमार, ठीक है। तो ये मैंने नाम डाल दिया और यहाँ पे मैं नाम डाल दूँगा पवन। और जो लास्ट नेम मेरा क्या है, जैसे मेरा लास्ट नेम हो गया कुमार, ठीक है। इस तरह से मैंने कुमार डाल दिया। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों एक चीज़ क्या है, अगर मेरा मिडिल में दोस्तों पवन कुमार सिंह हो जाए, ठीक है, पवन कुमार सिंह, तो ये मेरा कुमार है यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, मिडिल में कुमार इस तरह से आ जाएगा कुमार, और यहाँ पे आ जाएगा सिंह, लास्ट में सिंह आ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आपको अपना नाम फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेना आपको अपना नाम किस तरह से फिल करना है और फर्स्ट और लास्ट नेम आपको किस तरह से फिल करना है, ठीक है। और मेरा नाम है पवन कुमार, तो मैं फर्स्ट और लास्ट में फिल करूँगा। तो मैं यहाँ करके दिखा देता हूँ आपको एक बार। तो मैं यहाँ कुमार लिख देता हूँ और यहाँ से अपना नाम हटा देता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये फिल कर देना। आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, फिर फादर नेम डाल देना है, मदर नेम, ठीक है, और एड्रेस आपको डाल देना, फर्स्ट एड्रेस, सेकंड एड्रेस, ठीक है। आपको यहाँ पे जो आपका नंबर है, जैसे मान लीजिए चौंसठ हो गया, बासठ हो गया, जो भी आपका नंबर में लिखा हुआ है वो लिख देंगे। फिर आपको जो एड्रेस है वो लिख देंगे, ठीक है। ये सारी डिटेल आप एड्रेस लिख देंगे। और यहाँ पे आपको पिन कोड डाल देना है, आपके एरिया का पिन कोड क्या है, दिल्ली क्या है, दिल्ली 86 जो भी है। अगर बाहर कहीं अदर कंट्री से हो तो वो आपका पिन कोड आपको यहाँ पे डालना है। और स्टेट सेलेक्ट कर लेना, आपका स्टेट कौन सा है, ठीक है, दिल्ली है, क्या है, ईस्ट दिल्ली है, नॉर्थ दिल्ली है, जो भी है, ठीक है, और वो सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे आपको सिटी सेलेक्ट कर लेनी है, कौन सी सिटी है, दिल्ली, हरियाणा, गुड़गांव, जो भी है वो सेलेक्ट कर लेना है। और फिर उसके बाद में जो आपका मोबाइल नंबर है वो लिखा हुआ आएगा, मेल, ठीक है। ये ऑटोमेटिकली आपका जब आपने रजिस्ट्रेशन किया तो ऑटोमेटिकली लिखा हुआ आ जाएगा। यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है, कैटेगरी क्या है, S C S T O B C general, ठीक है। हैंडीकैप है तो वो लिख देना यहाँ पे, हैंडीकैप परसेंटेज। और ईमेल आईडी डाल देनी है, जो आपने ईमेल आईडी डाली थी, ठीक है, उस टाइम रजिस्ट्रेशन के टाइम जो ईमेल आईडी डाली थी वो ईमेल आईडी आपको भर देनी है, ठीक है। और यहाँ पे मैरिड स्टेटस डाल देना है, क्या है, अनमेरिड है, ठीक है, वो लिख देना है। और bank account number, holder name, ठीक है, ये आपको ज़रूर लिखना है दोस्तों। जैसे कि मान लीजिए आपका एडमिशन कैंसिल हो गया किसी डॉक्यूमेंट्स के कारण, तो वो आपका रिफंड है वो आपको वापस मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अपना जो बैंक डिटेल है वो ज़रूर फिल करनी है। तो यहाँ पे बैंक का नाम डाल डाल देना, कौन सी बैंक में खाता है, खाता नंबर डाल देना, बैंक अकाउंट नंबर, ब्रांच कौन सी है, S B I, P N B है, I F S C code क्या है वो लिख देना, ठीक है। ये सब आपको ऊपर की चार चीज़ें ये ज़रूर फिल करनी है, ये चार चीज़ें आपको ज़रूर फिल कर देनी है। और नीचे दोस्तों ये उनके लिए है दोस्तों जो फाइनेंशियल असिस्टेंट्स है, मतलब कि फाइनेंशियली असिस्टेंट है, तो उनके लिए, वैसे आपके लिए दोस्तों नहीं है, ठीक है। तो इसे कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है फिल करने के लिए, तो ये पॉइंट हम हटा देंगे, ठीक है। दस्तावेज, डॉक्यूमेंट इशू, तो ये चीज़ें आपको नहीं करनी है।
और यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना है, जो आपका आधार कार्ड नंबर है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपको बुक बैंक फैसिलिटी चाहिए तो यहाँ पे कर देना यस, ठीक है। और कंप्यूटर नॉलेज है वो कर देना यस, ठीक है। और इंटरनेट उपयोग करते हैं या नहीं करते हैं, इंटरनेट तो दोस्तों सभी यूज़ करते हैं तो यस कर देना, ठीक है। क्या आपके घर पे कंप्यूटर है तो यहाँ पे यस कर देना, अगर नहीं है तो नो कर देना। और फिर ट्वेल्थ क्लास स्ट्रीम, आपके पास कौन सी स्ट्रीम थी, ठीक है, ट्वेल्थ क्लास में कॉमर्स, आर्ट, साइंस जो भी थी वो सेलेक्ट कर लेंगे, आर्ट सेलेक्ट कर लिया। फिर आपका ब्लड ग्रुप क्या है, ए पॉजिटिव है, बी पॉजिटिव है, ठीक है, जो भी है वो लिख देंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपका आर एच फैक्टर, यानी दोस्तों आर एच फैक्टर क्या है, जैसे मान लीजिए बी पॉजिटिव है तो यहाँ पे प्लस सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, बी पॉजिटिव है माइनस है वो सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे क्या लिखा है, अधिकतम सामग्री प्राप्त करने के लिए आपकी पसंद कृपया नीचे दिए गए विकल्प पर सही निशान लगाएं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, आप हार्ड कॉपी लेना चाहते हैं या पेन ड्राइव में जो स्टडी मटेरियल है वो लेना चाहते हैं या ऑनलाइन लेना चाहते हैं स्टडी मटेरियल, तो वो आपको सेलेक्ट करना है। वैसे बेसिकली आपको यहाँ पे हार्ड कॉपी सेलेक्ट करना है, ठीक है। आपको यहाँ पे हार्ड कॉपी सेलेक्ट कर लेनी है, जो कि आपको एस ओ एल जाना पड़ेगा हार्ड कॉपी के लिए, तो आपको हार्ड कॉपी मिल जाएगी। तो सभी बच्चे हार्ड कॉपी सेलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। ये सब सेलेक्ट करने के बाद में सेव पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों एक पॉपअप होके आएगा, लिखा हुआ आएगा आपकी जो डिटेल है वो सक्सेसफुली मतलब सबमिट हो गई है, ठीक है। तो इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो अब नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, उसी पेज पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखिए ये आता है दोस्तों आपका मेन पॉइंट। आपको ये सेलेक्ट करना है कि आपको इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट चॉइस करने हैं, तो इसको दोस्तों ध्यान से आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको डिसिप्लिन कौन से सब्जेक्ट लेने हैं वो सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। और एम आई एल कौन से सब्जेक्ट हैं वो सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। आपको दो सब्जेक्ट ऐसे सेलेक्ट करने हैं जो आप तीनों साल पढ़ सको, क्योंकि वो तीनों साल आपके साथ में रहेंगे, दो सब्जेक्ट। और जो दो सब्जेक्ट हैं वो चेंज होते रहेंगे, ठीक है। तो जो डिसिप्लिन सब्जेक्ट हैं ये तो आपके चेंज होते रहेंगे, और जो एम आई एल और अनाउंसमेंट वाले सब्जेक्ट हैं ये दोस्तों चेंज हो जाएंगे, और ये दो सब्जेक्ट चेंज नहीं होंगे। तो पहले आपको क्या-क्या सेलेक्ट कर लेना है वो देख लीजिए। अगर आप दोस्तों हिस्ट्री लेना चाहते हैं हिस्ट्री, अगर पॉलिटिकल साइंस लेना पॉलिटिकल साइंस, मैं यहाँ पॉलिटिकल साइंस सेलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ हिस्ट्री, ठीक है। तो मैंने यहाँ हिस्ट्री सेलेक्ट कर ली। तो यहाँ पे ये दो सब्जेक्ट मेरे मेन हो गए, ठीक है। अब इस चीज़ को ध्यान रखना, ये दो सब्जेक्ट आपके हमेशा तीन साल तक के लिए रहेंगे। अगर आप जिसमें भी कंफर्टेबल हो वो आप सेलेक्ट कर लेना। इकोनॉमिक्स सेलेक्ट करना चाहते हो इकोनॉमिक्स, हिंदी सेलेक्ट करना चाहते हो हिंदी, वो आप अपने ऊपर सेलेक्ट कर सकते हो। अब एम आई एल में देखिए दोस्तों, एम आई एल में कौन सा चॉइस करना है।
एम आई एल में देखिए, अगर आपके पास इंग्लिश, इंग्लिश फ्लुएंसी लेना चाहते हैं तो इंग्लिश फ्लुएंसी ले सकते हैं, अगर हिंदी ये लेना चाहते हैं तो हिंदी ये ले सकते हैं, ठीक है। और ये दोस्तों, अब यहाँ पे दोस्तों देखिए एक चीज़ समझिए इन दो सब्जेक्ट में कि अगर आप दोस्तों अनाउंसमेंट में हिंदी सेलेक्ट करते हो तो आपको नेक्स्ट सेमेस्टर में एनवायरमेंटल साइंस ऑटोमेटिकली मिल जाएगी, यानी ऑटोमेटिकली आपको पढ़नी पड़ेगी एनवायरमेंटल साइंस। अगर आप अभी एनवायरमेंटल साइंस से सेलेक्ट करते हो तो नेक्स्ट सेमेस्टर में आपको हिंदी इंग्लिश में से कोई एक सब्जेक्ट चॉइस करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपके ऊपर है कि अगर आप अभी एनवायरमेंटल साइंस लेना चाहते हो तो अभी ले सकते हो, वरना अदरवाइज़ दोस्तों अगर आप हिंदी इंग्लिश में से कोई एक सब्जेक्ट लेना चाहते हो तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। और अगर आप हिंदी सेलेक्ट करते हो तो नेक्स्ट सेमेस्टर में एनवायरमेंटल साइंस ऑटोमेटिकली आपके पास आ जाएगी। तो ये चीज़ समझना। तो मैंने यहाँ हिंदी सेलेक्ट कर ली। और यहाँ पे देखिए एम आई एल में, एम आई एल में क्या है दोस्तों, अगर यहाँ पे इंग्लिश आप सेलेक्ट करते हो तो नेक्स्ट सेमेस्टर में आपको कोई एक लैंग्वेज सब्जेक्ट पढ़ना पड़ेगा, उर्दू, पंजाबी, हिंदी। यानी आपने इंग्लिश सेलेक्ट कर ली तो आप नेक्स्ट सेमेस्टर में हिंदी आपके पास कंपलसरी रहेगी, आपको ये पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। तो हिंदी सेलेक्ट कर ली तो यहाँ पे नेक्स्ट सेमेस्टर में आपको इंग्लिश पढ़नी पड़ेगी। तो ये देख लेना दोस्तों, ठीक है। वैसे मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ ऊपर, ठीक है, Hindi, English, history, political science. अब ये मेरे सब्जेक्ट हो गए हैं, तो आप अपने हिसाब से देख लेना, ठीक है। और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना, ये सबमिट पे क्लिक कर देना, सबमिट कर दिया। और अब नीचे दोस्तों आएंगे तो नीचे भी दोस्तों सेकंड सेमेस्टर के भी सब्जेक्ट आपको चॉइस करने पड़ेंगे, फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के सब्जेक्ट दोनों के चॉइस करने पड़ेंगे। पहले ऐसा नहीं आता था, सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर के सब्जेक्ट चॉइस करने पड़ते थे, और अब इन्होंने दोस्तों सेकंड सेमेस्टर के भी सब्जेक्ट चॉइस करने के लिए ऑप्शन दे दिया है कि फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के दोनों के एक साथ चॉइस कर लीजिए और पूरे साल की फ़ीस पे कर दीजिए। तो यहाँ पे चलिए सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने पॉलिटिकल साइंस सेलेक्ट कर गया था फर्स्ट सेमेस्टर में, तो मेरी वही सेम रहेगी तीनों साल। और यहाँ पे हिस्ट्री सेलेक्ट करी थी तो हिस्ट्री सेम रहेगी, ठीक है। और यहाँ पे लैंग्वेज में दोस्तों देखिए इंग्लिश भी मिल जाएगी, क्योंकि मैंने फर्स्ट सेमेस्टर में हिंदी सेलेक्ट करी थी तो मुझे इंग्लिश भी मिल गई, ठीक है। और यहाँ पे मुझे इन्वायरमेंटल साइंस मिल गई। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर यहाँ पे आप इंग्लिश सेलेक्ट करते हो तो इन्वायरमेंटल साइंस नेक्स्ट सेमेस्टर में आपको मिलेगी मिलेगी। अगर आप इन्वायरमेंटल साइंस सेलेक्ट करते हो यहाँ पे तो इंग्लिश यहाँ पे भी मिल जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्रोसेस, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना और किस तरह से आपको सब्जेक्ट चॉइस करना है, आई होप आप समझ गए होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट रह जाता है कमेंट कर देना, और मैं इंस्टाग्राम का लिंक दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां से इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट पूछ सकते हो मैसेज करके कि कैसे फिल करना है और क्या सब्जेक्ट होने चाहिए, और कमेंट भी कर सकते हो, मैं आपका रिप्लाई दे दूँगा, ठीक है दोस्तों। अब से, सेव नाउ पे क्लिक करेंगे, सेव पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए लिख के आ गया है योर सब्जेक्ट सेव सक्सेसफुली, ठीक है। अब यहाँ पे सक्सेसफुली लिख के आ गया है। अब आपको यहाँ पे करना है नेक्स्ट, यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे।
नेक्स्ट करने के बाद में अब आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने हैं। यहाँ पे आपको पहले अपनी फ़ोटो अपलोड करनी है जो चौबीस के बी के अंदर हो, और फिर आपको यहाँ पे अपनी जो साइन है वो अपलोड करने हैं, और टेंथ क्लास की जो मार्कशीट है वो अपलोड करनी है, और जो ट्वेल्थ क्लास की जो मार्कशीट है वो अपलोड करनी है। अगर ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट प्रोविजनल है वो सेलेक्ट कर अपलोड कर देना है कि अगर आपको मार्कशीट नहीं मिली, आपको प्रोविजनल मिला है तो वो अपलोड आपको कर देना है। और यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट अगर O B C S C S T हो तो वो सेलेक्ट कर देना है। और यहाँ पे ट्रांसफ़र और माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपको अपलोड कर देना है। दोस्तों माइग्रेशन और ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट ये क्यों होता है? देखिए, अगर आपने फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर दिया, आपके अच्छे खासे नंबर आए, और अगर आप किसी रेगुलर कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो उसके लिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है कि आपके एस ओ एल में समझ लीजिए सत्तर अस्सी परसेंट नंबर आ गए, तो अगर आप चाहते हो किसी कॉलेज में एडमिशन लेना, सीटें होती हैं तो उस कॉलेज में आप रेगुलर में एडमिशन ले सकते हो, तो इसलिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है। और इनकम सर्टिफिकेट दोस्तों लगाना वो लगा देना, वैसे ज़रूरी नहीं है, फाइनेंशियल वालों के लिए है ये, ठीक है। और यहाँ पे चेक कैंसिल चेक जो फ्रंट जो पेज होता है बैंक का वो अपलोड कर देना है, नहीं तो कैंसिल चेक क्रॉस करके कैंसिल चेक अपलोड कर देनी है, ठीक है, ये हो गया। और ट्वेल्थ क्लास के किसी सब्जेक्ट में अगर कंपार्टमेंट आई है तो वो अपलोड आपको कर देना है, ठीक है। और हैंडीकैप हो तो हैंडीकैप का डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना, फिर सेव नाउ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। फिर आपका ऑप्शन आएगा फ़ीस पे का, मैं दिखा देता हूँ। दोस्तों डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद में आपको ऊपर अपनी पर्सनल डिटेल लिखी हुई आएगी, ठीक है। इसके ऊपर आपकी जो पर्सनल डिटेल है जो आपने फिल करी है वो लिखी हुई आएगी, और इसके नीचे जब स्क्रॉल डाउन करोगे तो ये वेरीफाई करने के लिए बोलेगा, वेरीफाई कंफर्म, ठीक है। और इसमें वही लिखा है बेसिकली जो आपने डिटेल भरी है वो सही है या नहीं है, तो टिक नाउ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और फिर वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका आ जाएगा पेमेंट का ऑप्शन, आपको पेमेंट कर देनी है, ठीक है। अभी पेमेंट का ऑप्शन नहीं आ रहा है दोस्तों, तो थोड़ा वेट कर लीजिए, एक दो दिन में पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। और इसी तरह से आपको फॉर्म फिल करना है। और वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को शेयर कर देना और चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर देना। जितने भी नए बच्चे हैं चैनल सब्सक्राइब कर देना। हमेशा आपके लिए ऐसी अपडेट लाता रहूँगा, ठीक है। तीन साल तक आप रहेंगे, हमेशा आपके साथ मैं बना रहूँगा। और चैनल सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो। Thank you.